नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, vastu कंसल्टेंट। आज मैं आपको नॉर्थ फेसिंग शॉप के बारे में जानकारी देना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार नॉर्थ फेसिंग शॉप में किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपने ज़रूर सोचा होगा, एक ही मार्केट के अंदर एक ही काम करने वाली बहुत सारी दुकानें होती है, यानी एक ही तरह का काम करने वाली दुकानें बहुत सारी होती है। कुछ दुकानें तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में रहती है, कुछ दुकानें अपने खर्चे निकालती है और कुछ दुकानें ऐसी होती है जो हमेशा ही घाटे में चलती है। उन्हें अपनी दुकान में माल डालने के लिए बार बार पेमेंट की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे क्या कारण बनते हैं, क्या आपने सोचा है? उसी मार्केट के अंदर बैठने वाले लोग बहुत बढ़िया भी काम कर रहे हैं और आप घाटे में चल रहे हैं। जो सामान वो बेचते हैं वही सामान आपके पास भी है, फिर भी आपके यहाँ कस्टमर नहीं आता, फुटफॉल नहीं आता। आपके यहाँ कस्टमर का फुटफॉल बहुत कम है। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखें और जो बातें मैंने अपनी इस वीडियो में बताई है उन बातों को अपने यहाँ पर अप्लाई करके ज़रूर देखें। मेरा अपना ये मानना है कि कहीं ना कहीं से आपको प्रॉफिट ज़रूर मिल जाएगा, आपके अपनी दुकान में कस्टमर का फुटफॉल आना शुरू हो जाएगा। उसके लिए आपको कुछ काम अपने यहाँ पर करने हैं। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि आपकी दुकान का जो फर्श का लेवल है, फ्लोर लेवल है, रोड के लेवल से नीचा है तो आपकी दुकान पर फुटफॉल न के बराबर होगा। आपकी दुकान नॉर्थ फेसिंग है और आपने जिस समय अपनी दुकान को तैयार कराया उस समय आपने अपनी दुकान के बैक साइड का एरिया नीचा कर दिया, यानी south साइड का एरिया आपने फर्श के लेवल में नीचा कर दिया। तो मेरा अपना यह मानना है कि आपके यहाँ कस्टमर का फुटफॉल बहुत कम होगा। आप अपने यहाँ पर काम बहुत बढ़िया चाहते हैं तो आप अपनी दुकान का फर्श का लेवल, फ्लोर का लेवल ऊंचा करें। किससे? रोड के लेवल से। और फ्लोर का जब लेवल ऊंचा करेंगे तो उसमें जो फ्लोर की ढलान है, फर्श की ढलान है, वो south west से north east की ओर ज़रूर करें। ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ काम बहुत बढ़िया हो जाएगा। आप नोटिस करें, आपकी दुकान के आगे फ्रंट में लाल रंग है, लाल रंग का कोई सामान है या आपने शटर के ऊपर लाल रंग किया हुआ है या आप लाल रंग का फुटमैट बिछाते हैं तो भी आपके यहाँ प्रॉफिट अच्छा नहीं आता। तो आप अपने यहाँ से लाल रंग को ज़रूर हटाएं।
आपकी दुकान के बाहर फ्रंट में north east कॉर्नर में ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो भी आपके यहाँ फुटफॉल नहीं आ सकता, तो भी आपके यहाँ अच्छा फुटफॉल नहीं हो सकता। किसी कारण से आपके यहाँ फुटफॉल बहुत बढ़िया है, काम भी बहुत अच्छा चल रहा है, कस्टमर भी आता है, सामान भी लेकर जाता है, लेकिन आपका काम लंबे समय तक अच्छा नहीं चल सकता और आपका पैसा कहीं ना कहीं गलत जगह फंसता ही रहता है। ऐसे ही आपकी अपनी जो बिल्डिंग है, जो आपकी अपनी दुकान है, उसके east में यानी पूर्व दिशा में ऊंची बिल्डिंग बनी हुई है तो भी आपके यहाँ वर्किंग लंबे समय तक अच्छी नहीं रह सकती। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपका अपना जो रोड लेवल है, आपकी दुकान नॉर्थ फेसिंग है, जो आपका बाहर का एरिया है वहाँ का लेवल यानी रोड का लेवल ऊंचा नीचा है, अप एंड डाउन है, ऊबड़ खाबड़ है, तो भी आपके यहाँ वर्किंग अच्छी नहीं हो सकती। आपको अपने यहाँ पर वर्किंग अच्छी चाहिए तो आप अपने बाहर का एरिया बिल्कुल स्मूथ करें, ऊंचा नीचा है तो उसमें मटेरियल डलवा कर उसको एक लेवल कराएं। ऐसा करने से भी आपके यहाँ वर्किंग प्लस हो जाएगी। आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि अच्छी लगी है तो आप अपने यहाँ पर ये छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ। मैंने अपने इस कॉन्सेप्ट को जो सीखा अपने फादर के साथ रहकर प्रैक्टिकल साइट विजिट पर जाकर सीखा है। और जो हमारी पुस्तक है लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, मैंने इस पुस्तक को पढ़कर भी वास्तुशास्त्र को सीखा है और समझा है। और उसके बाद जो मेरा अपना 24 सालों का अनुभव है वो अनुभव मैं आप लोगों के साथ अपनी वीडियो के माध्यम से शेयर करता रहता हूँ, क्योंकि मेरे सामने हर रोज़ कुछ ना कुछ नया ऐसा आता है जिससे कि मुझे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। हमारे पिताजी ने इस पुस्तक को छपवाकर समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ उठाया। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं तो भी आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपके घर को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। आप हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आप मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें। आप मेरे चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।